दिल्ली में वित्त वर्ष 2024 का Budget पेश नहीं हो पाया है। इसे विधानसभा में कब पेश किया जाएगा यह भी तय नहीं है। दिल्ली की वित्त मंत्री आतिशी ने विधानसभा को Budget में देरी की सूचना देते हुए कोई निश्चित तारीख नहीं दी है। हालांकि Budget सत्र को मार्च में पहले सप्ताह तक बढ़ाए जाने की वजह से माना जा रहा है कि एक साल का लेखा जोखा अगले इस महीने के अंत में या मार्च की शुरुआत में पेश किया जाएगा। इस बीच विधानसभा में विपक्ष के नेता ramveer singh bidhuri ने गुरुवार को Budget में देरी के लिए आम आदमी पार्टी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने इसे कथित शराब घोटाले में Arvind Kejriwal की पेशी से भी जोड़ा है। बिधूड़ी ने गुरुवार को दिल्ली विधानसभा में स्थित अपने कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया कि Kejriwal Budget को बहाने के रूप में इस्तेमाल करना चाहते हैं और इसलिए जानबूझकर देरी की जा रही है। भाजपा नेता ने कहा, 20 दिन पहले आम आदमी पार्टी सरकार ने घोषणा की थी कि Budget सत्र 15 फरवरी से शुरू होगा। उन्होंने Budget का प्रस्ताव LG को बुधवार को भेजा और उन्होंने इसे एक ही दिन में मंजूर कर लिया। सरकार ने अपनी गलती स्वीकार कर ली, लेकिन समय से वार्षिक Budget तैयार न कर पाने की असफलता की जिम्मेदारी लेते हुए Kejriwal को इस्तीफा दे देना चाहिए। बिधूड़ी ने कहा कि मुख्यमंत्री Kejriwal को बताना चाहिए कि क्यों Budget पेश करने में देरी हुई है। उन्होंने ED के समन और COURT में Kejriwal की पेशी से जोड़ते हुए कहा, सदन को मार्च के पहले सप्ताह तक बढ़ाया गया है। हम मानते हैं चूंकि Kejriwal को 17 फरवरी को COURT और फिर 19 फरवरी को ED के सामने पेश होना है, वो Budget तैयारी को बहाने के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। Arvind Kejriwal करप्शन में शामिल हैं और वो पूछताछ को बहुत लंबे समय तक टाल नहीं सकते। दिल्ली विधानसभा में Budget सत्र की शुरुआत गुरुवार को उपराज्यपाल के अभिभाषण के साथ हुई। एक पखवाड़े पहले सरकार ने घोषणा की थी कि सत्र 15 फरवरी को शुरू होगा और 21 तक चलेगा। इस दौरान Budget पेश होने वाला था। भाजपा नेता ने कहा, चूंकि Arvind Kejriwal भ्रष्टाचार में शामिल हैं और ED के पास सबूत हैं, उनकी गिरफ्तारी तय है। भाजपा विधायक विजेंद्र गुप्ता ने कहा कि दिल्ली सरकार ने स्वीकार किया कि Budget में देरी दिल्ली सरकार की वजह से हुई है। उन्होंने कहा, Budget 16 फरवरी को संभावित था। जब हमने पूछा कि Budget में देरी क्यों हुई तो मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और वित्त मंत्री आतिशी ने जवाब नहीं दिया। Budget सत्र को मार्च के पहले सप्ताह तक बढ़ा दिया गया, लेकिन Budget कब पेश होगा ये नहीं बताया गया। Budget पर देरी के लिए हम LG से मिलेंगे और आप सरकार की शिकायत भी करेंगे।